हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लोग टू digit नंबर यानी दो अंकों की संख्या का Square निकालना सीखेंगे दोस्तों को, ठीक ना दोस्तों। तो आज हम लोग टू digit square निकालने वाले हैं, एकदम कंसेप्ट से निकालने वाले हैं दोस्तों। दो तीन मेथड्स हैं, हर मेथड का अलग अलग जगह पे इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहला मेथड हम आपको आज बता रहे हैं, वो ध्यान देंगे कि मान लीजिए एक से दस तक तो आपको Square याद ही होगा दोस्तों। दस के आगे का अगर निकालना हो, दस के आगे का ग्यारह का, बारह का, तेरह का, चौदह का, पंद्रह का, तो हम ध्यान दें। तो सबसे पहले हम कुछ क्वेश्चंस को करते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों अगर हम निकालने वाले हैं, मान लीजिए हम निकाल रहे हैं इक्कीस का Square दोस्तों, एक से दस तक आप याद रखेंगे ऐसा उम्मीद है हमें। जितना ज़्यादा आप Square याद करोगे उतनी सुविधा होगी। तो एक से दस तक का Square आप याद रखो। जैसे अब एक का Square क्या होता है, एक का Square एक, दो का Square चार, तीन का Square नौ, चार का Square सोलह, पाँच का Square पच्चीस, छः का Square छत्तीस, सात का Square उनचास, आठ का Square चौंसठ और नौ का Square इक्यासी और दस का Square सौ है दोस्तों, ठीक ना। उम्मीद है इतना आप लोग याद कर लेंगे। उसके बाद के सारे क्वेश्चंस निकलते हैं। अब जैसे 21 का Square निकालना, एकदम बात को ध्यान से समझेंगे, एकदम आसान सा है। पहले ये दो नंबर्स में बटा हुआ है, दो और एक। अब इनको अगर 21 आप देख रहे हैं तो 21 में से हर एक नंबर का अलग से Square निकाल लीजिए। अब ध्यान दीजिएगा जो पहला नंबर है उसका जब भी लिखेंगे एक का Square एक, बट इसे डबल digit में लिखेंगे तो जीरो एक हो जाएगा। दो दूनी चार, आप इसे सिंगल भी लिखोगे तो कोई दिक्कत नहीं, अगर डबल भी कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो एक का Square एक और दो का Square चार। इसके बाद आपको क्या करना होगा दोस्तों, इसके बाद आपको ध्यान में रखना होगा कि आपको इन तीनों को गुणा करना है। किसको किसको, दो को, एक को और ये दो को। तो दो गुणे एक और गुणे दो, तो दो इकाई दो, दो दूनी चार, तो यहाँ चार लिख लेना है। अब एक अंक में है तो इसको डबल अंक में लिखना है, जीरो चार। अब यहाँ से इसको छोड़ देना है, इसको छोड़ देना और यहाँ से जैसे जो शब्द है चार, तो चार लिख लीजिए, जीरो तो जीरो लिख लीजिए। अब इसे सीधा सा जोड़ देते हैं दोस्तों। तो एक चार चार जीरो है, नहीं भी लिखेंगे तो नहीं चलेगा। तो यानी हमारा कितना हो गया, चार सौ इकतालीस हो गया दोस्तों। अगले क्वेश्चंस को हम देखते हैं। अभी हम पूरे प्रैक्टिस के साथ आपको समझाएंगे चीजें, कभी दिक्कत ना हो। हम एक और क्वेश्चंस ले लेते हैं, थर्टी एट का Square दोस्तों। हम बोल रहे हैं आप एक से सौ तक में किसी भी नंबर्स पे ये ट्रिक को अप्लाई करेंगे आसानी से निकलेगा। तो सबसे पहले तो आठ का Square अठी अठी चौसठ दोस्तों, और तीन का Square तीन तिया नौ, आप नौ भी लिखो या जीरो डाल दो कोई दिक्कत नहीं सेकंड वाले में। अब इन तीनों को गुणा करो, तीन अठी चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस। अड़तालीस लिखने के लिए क्या करना पड़ता है, पहला अंक छोड़ना पड़ता है। अड़तालीस का आठ और चार, अड़तालीस लिख दिया, क्लियर है दोस्तों। जोड़ दीजिए चार आठ छः चौदह के चार बाकी एक, नौ एक दस चार चौदह के चार बाकी एक, जीरो और एक एक, यानी चौदह सौ चौवालीस हो गया दोस्तों। और लेते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, बयालीस का Square करते हैं दोस्तों। अब बयालीस के Square में हमें क्या करना होगा वो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बयालीस के लिए क्या करना होगा, फिर हमें क्या करना होगा, चार का Square और दो का Square बारी बारी से करेंगे। तो दो का Square कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, डबल डिजिट में लिखना, चार चौक सोलह। अब क्या करना है, इसको इससे गुणा करना है, फिर इसको इससे गुणा करना है, तो चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह यहाँ लिख लेना है, इसको छोड़ देना है, चार छ छ एक सात और सत्रह सौ चौसठ है दोस्तों। कुछ क्वेश्चंस हम लोग बारी बारी से देखिए, तीस हमने तीस से चालीस लिया, चालीस से पचास का लिया। अगर आपको लगता है कोई और क्वेश्चंस इस सीरीज में हम लोग ले सकते हैं तो हम इसके अंदर हम लोग कुछ क्वेश्चंस को और करने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा एकदम आस, आसानी से। फिफ्टी नाइन का Square हम लोग कर रहे हैं दोस्तों। फिफ्टी नाइन का Square करेंगे तो नौ का Square, नौ नमा इक्यासी, ठीक ना, और पाँच का Square, ठीक ना, पाँच का Square पच पचे पच्चीस, पाँच का Square क्या हो जाएगा, पच पचे पच्चीस। अब इन तीनों को गुणा करिएगा तो पै नमा पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे, इसको छोड़ करके नब्बे लिख देंगे तो जीरो और नौ, सिर्फ जोड़ना है आपको दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ जोड़ना है। एक आठ नौ पाँच चौदह चार बाकी एक दो एक तीन हो गया। अगला देखते हैं, उनसठ के बाद एक और देख लीजिए, तिरसठ का Square निकाल लेते हैं हम लोग, तीन तिया नौ, अब तो समझ में आ गया होगा, छः छक छत्तीस, अब इस यहाँ तो छोड़ देना है, छः तिया अठारह दूनी छत्तीस लिख लीजिए। अब सिर्फ जोड़ना है नौ छः छः तीन नौ और तीन। अब कोई और निकालते हैं दोस्तों, एटी फोर का ले लेते हैं, तो चार का Square क्या होगा, चार चौक सोलह, अठी अठी चौसठ, इसको तो छोड़ना ही है, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ, चौसठ लिख लीजिए दोस्तों, छः चार एक पाँच, छः चार दस के शून्य बाकी एक, छः एक सात, यानी सत्तर छप्पन, ठीक ना। एक आध क्वेश्चन और लेंगे, फिर इसके इसी में से कुछ चीजें को, कुछ क्वेश्चंस को हम और आसान से हल कर सकते हैं। जैसे हम ले ले रहे हैं नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन का Square दोस्तों, तो नाइन्टी नाइन का Square के लिए क्या करेंगे, नौ का Square, नौ का Square, नौ नमा इक्यासी और नौ नमा इक्यासी। अब इन दोनों को गुणा करना है इससे, तो नौ नमा इक्यासी, इक्यासी गुणे दो करेंगे तो एक सौ बासठ आ जाएगा दोस्तों। इक्यासी मल्टीप्लाई दो इकाई दो, दो अठी सोलह, तो यहाँ से छोड़ेंगे दो छः एक। अब इसको सिर्फ जोड़ दीजिए, एक आठ दो दस के शून्य बाकी एक, छः एक सात एक आठ, आठ एक नौ, यानी नाइन एट जीरो वन। ये हमारे कुछ ऐसे तरीके हैं जो आपको वन टू हंड्रेड काम करेंगे, कभी भी गलत नहीं होंगे। कुछ तरीके हम और देखते हैं जिससे हमारे क्वेश्चंस और आसान हो सके दोस्तों। एक से सौ तक में ही हम उस श्रेणी का निकालने वाले हैं दोस्तों।
हमारा जो अगला टाइप्स होगा दोस्तों, ऐसी संख्या जिसके अंत में पांच हो, जिस क्वेश्चंस के अंत में पांच होगा उसका Square हम लोग निकाल सकते हैं। अब सोचिए कि एक से सौ तक में, एक से सौ तक में किसके किसके अंत में पांच आता है, जैसे पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी, पंचानवे। इसके आगे कोई भी रहे जिसके अंत में पांच हो, कोई डिजिट्स हो, वन टू हंड्रेड हो या वन टू थाउजेंड हो, सारे का इसी मेथड से निकलेगा। अभी तो सिर्फ टू ही डिजिट्स का हम लोग ले रहे हैं, आगे थ्री डिजिट्स का भी लेंगे, तो पहले टू डिजिट्स में हम लोग काम कर लेते हैं। अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जब सबसे पहले पंद्रह लिखेंगे दोस्तों, एक क्वेश्चंस को थोड़ा डिटेल से, फिर तो आपको बिना पेन और पेपर के बनेगा दोस्तों। तो सबसे पहले पांच है तो पांच का Square लिख लो, पच पचे पच्चीस। अब यहाँ क्या करना है, यहाँ पर जो भी वैल्यू है, यहाँ एक्स है और यहाँ एक है, तो यहाँ एक्स के जगह पर एक लिखना है और एक, एक एक्स का मान एक है तो एक और एक दो, यानी आप देखिए जो भी वैल्यू है उसको उससे एक बार ज्यादा पढ़ना है, यानी एक है तो एक को दो से मल्टीप्लाई करिए, एक है तो इसके आगे दो होता है तो वन गुने टू, तो वन गुने two is equal to two दोस्तों, ठीक ना। अब जैसे मान लीजिए हमारे पास पच्चीस हो गया, अगर पच्चीस का Square निकालना है तो पच पचे पच्चीस तो होगा। अब दो है तो दो को कितने टाइम्स हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, दो को उससे एक ज्यादा, तो दो को किससे करेंगे, तीन से, तो दो तिया छह सौ पच्चीस। अगर मान लीजिए आपके पास पैंतीस हो, थर्टी फाइव का Square हो, तो थर्टी फाइव में तो पच पचे पच्चीस तो होगा, और तीन को किससे मल्टीप्लाई करिएगा, एक ज्यादा, तो तीन चौक बारह सौ पच्चीस। अब इसी तरह से पैंतालीस का हो गया दोस्तों, तो अब तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, पैंतालीस पच पचे पच्चीस और चार है तो इसको पांच बार पढ़ेंगे तो चार पचे बीस। इसी तरह से पंचानवे का दोस्तों, पच पचे पच्चीस और नौ है तो दस मार पढ़ेंगे तो नौ दहे नब्बे। ये उसी एक से सौ में कुछ चीजों को आसान करना जिसमें आपको उस मेथड से थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है जो हमने शुरू में बताया, इससे उससे थोड़ा सा कम टाइम लगेगा। अगला क्वेश्चन, अगला टाइप इसी में से है आगे। अब देखिए दोस्तों, अगला जो हमारा टाइप है वो पचास से कम रहने पर, अगर पचास से कम रहे, जैसे मान लीजिए फोर्टी नाइन है, तो उस मेथड से भी आप इसको निकाल सकते हैं। नौ नमा इक्यासी, चार चक सोलह, नौ चक छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर। तो थोड़ा सा ये टाइमिंग ज़्यादा लेगा। इसी टाइमिंग को कर, कम करने के लिए हम लोगों ने इस मेथड को सीखा है। और ये मेथड हमारा ध्यान से देखिएगा क्या है, कुछ नहीं है, बहुत ही आसान मेथड है। हमें देखना होगा सबसे पहले कि ये क्या है, पचास से कम। अगर ये पचास से कम है तो ध्यान दीजिए पचास से कितना कम है, एक कम है। ये उनचास है तो पचास से एक कम है, तो जितना कम है उसका Square, तो एक कम है तो एक का Square एक। लेकिन हमने आपको यहाँ लिखा है हमेशा डबल डिजिट में लिखना है, दहाई अंक में, यानी टेन प्लेसेस में लिखना है, तो एक और इसके आगे आप जीरो बैठा लो तो जीरो एक, बस इतना ही करना है। अब ये कितना कम है पचास से एक, तो कितना कम है, कम जितना है उतना एक कम है, तो एक और पच्चीस में से एक गया चौबीस, यानी हमारा आंसर हो गया चौबीस जीरो एक दोस्तों। और कोई क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए फोर्टी टू का Square ले लिया हमने, अब देखिए ये पचास से कितना कम है दोस्तों, तो ये पचास से दोस्तों आठ कम है। कितना कम है? आठ कम है, तो आठ का Square अठी अठी चौसठ हो जाएगा दोस्तों। कितना हो जाएगा? अठी अठी चौसठ। और यहाँ क्या करना है, आठ कम है तो पच्चीस में से आठ गया सत्रह, तो क्या हो गया सत्रह सौ चौसठ। और अगर लेना है आपको दोस्तों तो उनचालीस ले लीजिए, उनचालीस, तो ये पचास से कितना कम है दोस्तों, तो ये पचास से दोस्तों ग्यारह कम है। ग्यारह कम है तो ग्यारह का Square क्या होता है, एक सौ इक्कीस। अब एक सौ इक्कीस में हमने यहाँ लिखा है, आपको हमेशा दहाई अंक लिखना है तो हमेशा टू, दो ही डिजिट्स लिखना है, तो एक सौ इक्कीस का इक्कीस लिखेंगे और बाकी हमारा एक बचा हुआ है, ध्यान रखिएगा। अब ये ग्यारह कम है तो पच्चीस में से ग्यारह गया चौदह और एक पंद्रह, यानी पंद्रह सौ इक्कीस हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद है आपको ये समझ में आएगा। एक क्वेश्चन इस पर और ले लेते हैं दोस्तों, ध्यान से थोड़ा सा देखना है आपको, ज्यादा कुछ है नहीं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ऐसे। थर्टी एट, थर्टी एट अब ये कितना कम है दोस्तों, आप तो बता ही सकते हैं कि ये पचास से कितना कम है, नहीं समझ में आता है तो पचास में इसे घटा दे तो बारह कम है और बारह का Square होता है वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर का सिर्फ डबल डिजिट लिखेंगे, फोर्टी फोर वन रह गया। अब ये क्या करना है, जितना कम है तो बारह कम है तो पच्चीस में से बारह गया तेरह और बाकी एक चौदह, तो चौदह सौ चौवालीस। ये दूसरा टाइप हुआ इसी का। देखिए चीजें आसान होगी दोस्तों, एक से सौ तक में पहला तरीका, फिर पांच हो, फिर पचास से कम हो और एक पचास से ज्यादा हो, ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अगला टाइप हमारा है दोस्तों पचास से अधिक रहने पर। अब पचास से अधिक रहने पर क्या काम करना है, वही काम करना है कि ध्यान देखना है कितना अधिक है, जितना अधिक रहेगा उसका Square और उसमें घटाते थे पचास में, ये ज्यादा है तो जोड़ेंगे। अब जैसे मान लीजिए फिफ्टी थ्री का ले लेते हैं दोस्तों, तो 53 का Square का मतलब 50 से ये कितना ज़्यादा है तो इसमें से उसको घटाएंगे, 50 से ये तीन ज़्यादा है तो तीन का Square तीन तिया नौ, हमेशा दहाई अंक में लिखना है तो जीरो डाल देंगे तो जीरो नौ। अब ये पच्चीस और ये तीन ज़्यादा है तो पच्चीस और तीन अट्ठाईस, यानी हमारा क्या हो जाएगा अट्ठाईस जीरो नौ। और कोई लेते हैं तो फिफ्टी नाइन ले लेते हैं, नौ ज़्यादा है तो नौ नमा इक्यासी, डबल डिजिट में है तो कुछ करना नहीं है। और 25 और 9 कितना होता है, 25 और 9 34, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा 25 प्लस 9, 9 क्यों, क्योंकि 50 से 9 ज्यादा है तो यहाँ 9 रखेंगे तो 25 और 9 34। अगर आप इकसठ को लेना चाहते हैं या बासठ को ले लेते हैं, 12 ज्यादा है तो 12 का Square एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का चौवालीस बाकी एक, और 25 में इस बार 12 जोड़ेंगे तो 25 और 10 35 और 2 37 और एक अड़तीस हो जाएगा दोस्तों। देखिए ये बारह ज़्यादा है ना, तो पच्चीस में बारह आपको जोड़ना होगा, तो पच्चीस में बारह जोड़े हैं तो पच्चीस और दस पैंतीस छत्तीस सैंतीस और एक बाकी है अड़तीस। तो दोस्तों एक से सौ तक का Square आप सेकेंड्स में निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सिर्फ प्रैक्टिस करना होगा और पचास तक का Square याद रखें। याद रखना ज़्यादा आसान होगा, आप जैसे जैसे याद रखेंगे आपकी चीज़ें और आसान होगी। आगे के आगे का जब हम लोग निकालेंगे सौ से ज़्यादा का Square तो आसान होती चली जाएगी। तो प्लीज़ दोस्तों आप एक से पचास तक का Square याद कर ले, दो से चार बार एक से सौ तक निकाले पहले और प्रैक्टिस कर ले, कभी भूलेंगे नहीं। तब तक के लिए।